पुरानी बस्ती से आप देखते जा रहे हैं पुरानी बस्ती के अलाग अलाग ये मतलब लाइन से है कोई पर्टिकुलर चौक नहीं है आप अलग-अलग प्रतिमाओं को गणपती पपा के देख पा रहे हैं लाइट डेकोरेशन देखे क्या जबरदस्त है बताओ मतलब हनुमान जी के गोद में गणपती पपा बैठे हैं चार भुजदारी है अब गड़ेश जी को देख पा रहे है ये बाल गड़ेश उत्सव समीती है पुरानी बस्ती के अभी आपको लेकर चलते हैं लाखे नगर चौक से हम सिधार पहुचेंगे आजाद चौक और ये देखे क्या प्यारा स्वरूप है मतलब मन मोहित करने वाला और 36 गड़ में इस टाइम एक बहुत ही वाइरल गणपती बपा है मतलब रायपूर का ये पंडाल और ये गड़ेश की मुर्ती बहुत वाइरल हो रहा है क्या बताओ मैं इतना मन मोहित करने वाला स्वरूप है क्या भव रूप से सजावड भी है देखिए पूरा आप लाइटिंग देखिए कितना भीड है हजारों की संख्या में लोग इतना आते हैं यहां की पूरा ट्राफिक जाम रहता है पुलिस परिसान रहती है देखे क्या मन मतलब ऐसा लगता है कि जीवन्त है यह साक्षात भगवान देख रहे है आखे देखिए आप मतलब यकीन नहीं होता कि यह मुर्ति है सच बतारों एक बार आएंगे तो आपको जाने का मनी नहीं करेगा तो यह लाखे नगर चौक में है रायपूर में वाव क्या बताओ मैं यार आखे और यह डेकोरेशन बहुत जादा मतलब एफेक्टिव है और यहीं आप चौक में ही यह बड़ा सा पंडाल आप देखेंगे यहाँ पूरा गडपदी पपा के पूरा परिवार को आप देख पाएंगे स्वरूप को देख पाएंगे चौक में ही एक बाल गड़े सुट्साव समीधी यहाँ से हम चलते हैं अजाद चौक अजाद चौक में यह देख पा रहे हैं आप यह भी बाले रूप में ही हैं अब इसके बाद यह देखिए नाव में बैठे हैं अलग-अलग चौक पे अलग-अलग स्वरूप आप देख पा रहे हैं तो बस यह अजाद चौक हम पहुँच गए हैं इसके बाद हम आपको दिखाते हैं यहां का गोलवजार का और यह विश्णु जी के कौन से आउतार है यह आपको बहुत भ्रमित कर देने वाली बात है लेकिन देखकर बताईए हमको कि यह कौन सा ओतार है बस आप अपना प्यार आशिरवाद ऐसे ही देते रहिए और भगवान की कृपा आप पर बनी रहे यदि अच्छा लगा होगा तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दीजीगा ऐसे नए नए जगा पे नए नए इवेंट से आपको रूबरू में ऐसे ही कराता रहूंगा देखे अलग अलग स्वरूप है हम पहुच गया है फाइनली यह गोलवजार में तो अभी के लिए कड़ बती पापा मोरिया